JAMSHEDPUR से 30 किलोमीटर दूर पोटका विधानसभा क्षेत्र के कोवाली थाना क्षेत्र अंतर्गत हल्दी पोखर में Ramnavmi झंडा विसर्जन जुलूस के दौरान पत्थरबाजी करने वाले पर कार्रवाई की मांग को लेकर हल्दीपोखर बाजार पूरी तरह से बंद है। लोग सड़क पर बैठ गए हैं और प्रशासन से न्याय की मांग करने के साथ साथ अंचल अधिकारी को अविलंब हटाने की मांग कर रहे हैं। आपको बता दें, शुक्रवार की शाम अखाड़ा जुलूस निकालने के दौरान हल्दी पोखर में एक अखाड़े का झंडा अधिक ऊंचाई होने के कारण टूट गया था। इसके बाद अखाड़ा कमेटी के लोगों ने झंडे को ठीक कर फिर से खड़ा किया। इसी दौरान पत्थरबाजी हो गई, जिसमें मुखिया समेत कई लोग घायल हो गए। क्षेत्र के जिला परिषद सदस्य सूरज मंडल ने बताया कि सब कुछ ठीक ठाक चल रहा था, लेकिन पोटका के अंचल अधिकारी इम्तियाज अहमद ने घटना के दौरान मौजूद रहने के बावजूद कोई कार्रवाई नहीं की। ऐसे में लोगों में आक्रोश है। उन्होंने पूरे मामले में पत्थरबाजी करने वालों पर कार्रवाई करने और पोटका के अंचल अधिकारी इम्तियाज अहमद को अविलंब हटाए जाने की मांग की है।
इम्तियाज अहमद को तत्काल यहाँ पर उसको पदभार मुक्त किया जाए और जो पत्थरबाजी उधर से चला है उस पर कार्रवाई हो। यूपी की तरह बुलडोजर बाबा की तरह कार्रवाई हो।
की ओर से हम लोग को आश्वासन मिला कि जो भी दोषी हैं चौबीस घंटा के अंदर उन सभी पर कार्रवाई हो जाएगी, लेकिन अभी कुछ घंटा बीत चुकी है, अभी तक एक भी व्यक्ति पर कार्रवाई नहीं हुई है।
वहीं इस पूरे मामले में क्षेत्र की पूर्व भाजपा विधायक मेनका सरदार ने कहा है कि पोटका के अंचल अधिकारी का रवैया जुलूस के दौरान ठीक नहीं था। उनके द्वारा मामले की अनदेखी की गई है। घटना को अंजाम देने वाले पर कार्रवाई करते हुए ऐसे अधिकारी को अविलंब हटाया जाए।
अखड़ा को जो अंजाम दिया है उसको चिन्हित करके उसके ऊपर कार्रवाई करे और सीओ को अविलंब हटाया जाए।
News Wing के लिए JAMSHEDPUR से गंगाधर पांडे की रिपोर्ट।
इस नए साल में भी हमारा साथ होगा, दिलों में वही विश्वास होगा, है हमारा वादा, अब बनाएं इंडिया को मजबूत ज्यादा।
Wish you all a very, very happy new year.